नमस्कार, मैं हूं फरहान और एस पी एन नाइन के इस खास कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। प्रधानमंत्री Narendra Modi Karnataka पहुंच चुके हैं, वहां जनसभाएं करेंगे, किसानों को भी संबोधित करेंगे। हम आपको बता दें कि प्रधानमंत्री ने किसानों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण योजना आरंभ की थी, केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण योजना, जिसमें प्रति माह किसानों को दो हज़ार रुपये की किश्त मिलने वाली थी। अब ये दो हज़ार रुपये की किश्त किसानों तक पहुंचती थी। दिसंबर के माह में यह किश्त नहीं पहुंची थी, लेकिन अब यह किश्त फिर से किसानों तक पहुंचाई जा रही है। यहाँ पर प्रधानमंत्री Narendra Modi करीब छः करोड़ किसानों को संबोधित करने वाले हैं। इस दो हज़ार रुपये की किश्त को लेकर काफ़ी सवाल उठाए जा रहे थे विपक्ष द्वारा कि इन दो हज़ार रुपयों में क्या होगा, किसानों का एक तरफ तो कर्ज ही इतना ज़्यादा है। लेकिन इस बात में जो दो हज़ार रुपये की बात कही गई और ये योजना लागू की गई और प्रधानमंत्री द्वारा यह भी कहा गया था कि यह योजना काफ़ी लाभदायक होगी किसानों के लिए, तो आप ज़रा याद करिए कि जब से यह योजना आरंभ हुई है, क्या किसानों ने आत्महत्या की है या नहीं की है? बिल्कुल, किसानों में अभी भी वही रोष है, अभी भी उस प्रकार का फ़ायदा किसानों को नहीं पहुंचा है जो उनको मिलना चाहिए था। आपको याद होगा महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे ने कहा कि वह किसानों का दो लाख रुपए तक का कर्ज माफ़ कर देंगे। यहाँ प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कहा कि प्रति माह दो हज़ार रुपये किश्त के रूप में किसानों तक पहुंच जाएंगे, लेकिन उसके बाद भी किसानों की आत्महत्या का दौर नहीं रुका है। इस योजना के खिलाफ थी mamta banerjee, इसलिए उन कम से कम सत्तर लाख किसान अभी भी वंचित हैं इस दो हज़ार रुपये से। वह जो वंचित हैं उनके पास तो वह पैसे पहुंच नहीं रहे हैं। लेकिन यहाँ अहम बात यह है कि क्या इस दो हज़ार रुपये की योजना को लागू करने के बाद भी किसान खुश है या फिर अब उसने आत्महत्या करना बंद कर दी है? बिल्कुल भी ऐसी घटनाएं देखने को नहीं मिली हैं। दो हज़ार चौदह से दो हज़ार उन्नीस तक, अब तो दो हज़ार बीस भी आ चुका है, किसानों की आत्महत्या का सिलसिला लगातार जारी है। किसान लगातार प्रदर्शन करना चाहते हैं और करते भी हैं। तो इस संबंध में आप ज़रा हमें बताएं कि जिस तरह कर्नाटक में प्रधानमंत्री Narendra Modi छह हज़ार किसानों को संबोधित करेंगे और लगभग बारह हज़ार करोड़ रुपए बांट दिए जाएंगे, तो क्या इस बारह हज़ार करोड़ रुपए को बांटने के बाद किसानों के अंदर संतोष की भावना आ जाएगी? क्या वह आत्महत्या करना बंद कर देंगे? क्या यह दो हज़ार रुपए की किस्त उनको उन कर्जों से निजात दिला देगी जो किसानी को लेकर कर्जे हुए हैं? जिस तरह जय किसान जय जवान जय किसान का नारा दिया जाता है, तो क्या किसान अभी उस स्थिति में है कि उसकी जय की जा सके? जबकि आपने देखा किस तरह मध्य प्रदेश के अंदर शिवराज सिंह चौहान जो कि मुख्यमंत्री थे उस दौरान, पुलिस को गोली चलाने के आदेश भी दे दिए थे और उसमें किसानों की मौत भी हुई थी। इन मौतों को कई बार हम हत्या भी कहते हैं कि यह तो सुनियोजित ढंग से की जाती हैं। तो आपको क्या लगता है प्रधानमंत्री Narendra Modi जिस तरह किसानों को संबोधित करेंगे, दो दो हज़ार रुपए की किस्त फिर पहुंच जाएगी जो समय पर लगातार रुकती भी रही है, तो क्या किसानों को इससे फायदा हुआ है या फिर आने वाले समय में होगा? जिस तरह बंगाल के किसानों को इससे वंचित रखा गया है, क्या यह पक्षपात की नीति है या नहीं है? इस संबंध में आपकी राय महत्वपूर्ण है। अपनी राय देना बिल्कुल भी ना भूलें। आपका लाइक भी महत्वपूर्ण है, इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। कार्यक्रम को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य करें। तब तक के लिए इजाज़त चाहूँगा, नमस्कार।